नमस्का दोस्तो मैं प्रकाशाग का एक वार फिर स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल प्रकाश रंग्वाल में दोस्तो आज हम अपने ब्लॉग में बात करने चलने हैं अक्रेलिक वॉल पुट्टी की क्या होती है क्यों लगाय जाती है इसको लगाने से क्या के क्या आती है तो पहला सेमेंट वेस्ट पुट्टी आती है दूसरा अक्रेलिक पुट्टी अक्रेलिक पुट्टी का मतलब होता है वह भी आपको बताता हूं पहले आप जान लेजिए कि सेमेंट पुट्टी क्याता है सेमेंट पुट्टी एक तरीके किसा वाइट कि गि Carneल को मिला के फुटि बनाई जाती है जो पॉडर फारम होती जिसको हम लोग बिरला पुट्ति जेके पुट्ति और सेंटों की पुट्ति दाके सभी कंभी खुट्बिंघ पुट्टी के है और यह depends और नॉन मॉटर्वूफ दोनों आती, जिसको इंटियर और एक्स्टियर दोनों लगा जाता है, ठीक है, लेकिन इसको हमको सान के पानी में और फिर उसके बाद हम करने या पती से लगाते हैं, अब बात करते हैं, अक्रेलिक पुट्टी की, अक्रेलिक पुट्टी एक ऐसा अ मॉल में या किसी ऐसे शोरूम में, जहां की वॉल इतनी परफेक्ट फिनिश आती है, उसमें रॉयल या इंप्रिशन या जो भी महंगे पींट होते हैं, वो इतनी अच्छे खिल के आते हैं, तो उसमें जाहिर सी बात है कि वो अक्रेलिक पुट्टी का ही कमान होता है, जब अक्रेलिक पुट्टी को सही तरीके से लगा जाता है किसी वॉल पे और परफेक्ट फिनिश के साथ, तो ये बहुत ही अच्छी फिनिश देती है और एकदम देखने में सीसे के तरह चमकने लग जाती है, दोस्तु एक्रेलिक पुट्टी के बारे मों हम लोग बात करेंगे पुट्टी के actual में काम यही है, cement पुट्टी बहुत से लोग लगाते हैं, maximum लोग पुट्टी लगाते हैं, लेकिन acrylic पुट्टी बहुत कब लोग लगाते हैं, अगर आप finishing चाहते हैं, बहुत अच्छी, बहुत smooth, तो acrylic पुट्टी को आपको इस्तबाल करना पड़ेगा, यह अंदर के लिए होती है, इसको अंदर के वो लगा जाता है, साथ में इसको वुट पे भी लगा सकता है, जैसे डोर हो गया, विंडो हो गया, और लकडी के फर नीचे जिसमें हमको paint करना है, उसमें भी लगाई जा सकती है, पॉलीमर बेस होता है, इसके अंदर acrylic finish होती है, इसमें acrylic जैसे plastic finish कह सकते हैं, इसको acrylic distemper आता है, acrylic paint आता है, जो plastic जिसको कहते है acrylic, वो इसके साथ मिले होते हैं, पहले आपको याद होगा, अच्छे से mix करके वो पुट्टी को बनाते थे, उसी का substitute सभी paint कमनिया लेकर आई है, ये Asian, Narrow Leg, Dulac, सभी कमनियों में acrylic पुट्टी के नाम से बहुत आसानी से मिल जाता है, और सब की quality लगभग लगभग सेम होती है, किसी की थोड़ी सी covering जाता है, दोस्तों ये एक दम गीली, sunny, sunny, sunny पुट्टी होती है, ready to use पुट्टी होती है, इसके साथ हलका-फुलका पानी डालके इसको एक बर फेट के, इसको पतले से कन्नी से लगा जाती है, या blade से लगा जाती है, बहुत पतली layer लगा जाती है, देखने में ये एक दम मक्खन की तरह होती है, और एक दम मक्खन की तरह ही हलका इसका yellowish tone ये पूरी तरीके से वाइट पुट्टी नहीं होती है, हलका सा off-white tone में रहती है, इसको direct use किया जाता है दिवारों पे, इसमें साथ में और कुछ नहीं ये वाइटिंग मिट्टी, P.O.P. या कुछ भी ऐसा चीज में नहीं मिला जाती है, दोस्तो होता क्या है कि जब ही हम लोग अपनी घर में कोई P.O.P. की जो false ceiling मना आते हैं या P.O.P. की wall को हम लोग finish कराते हैं, तो उसमें बहुत अच्छी finish नहीं आती है, इसको अगर हमें लगाना है, तो हम इसको एक्रेलिक पुट्टी को P.O.P. की finish में, जैसे अपना false ceiling हो गया, wall हो गई, जिसमें हमने P.O.P. से base बनवाया है, इसको करना कुछ नहीं है, bucket पैक में जो आती है, वो एक किलो, पांच किलो, दस किलो और बीस किलो की पैक में आती है, पैक को लेना है, आपने मालेजे एक किसी रूम में लगाना है, दसभाई बारा के रूम में, इक कोट लगाना है, एक कोट प्राइमर की costing बहुत ही कम आती है, लेकिन प्राइमर से base बहुत perfect बनने लग जाता है, मतलब पुट्टी का जो है, तो उसको पहला कोट लगाना है उसके बाद आपको एक्रेलिक पुट्टी खीचनी है एक से दो कोट आप खीच सकते हो और बहुत ही पतली बहुत ही स्मूथ तरीके से लगाना है और बहुत ही सर्फेस में ज्यादा ब्लेड के निशान नहीं दिखने चाहिए यह चीज को ध्य करना नहीं है इसको आपको हलके हलके हातों से रब करना है और जहां ब्लेड के निशान है वो हटाने है फिर इसके बाद एक बार इसमें कपड़े से मारके से डस्टिंग करके इसको फिर आपको प्राइमर लगाना है प्राइमर लगाने के बाद तब उसके बाद आप को आप पेंट लगाना है वह आप लगा सकते हो आप नॉर्मल आप सेमेंट बेस पुट्टी पर एक पेंट कर लगाने के बाद और अक्रलिक पुट्टी लगाने के बाद दोनों की फिनिशिंघ में जमीन आसमान का अंतर आएगा दोस्तों यह एक ध्यान देने के जरूत है कि इसमें पानी के अलावा कुछ नहीं रहे सकता है वाटर बेस पीन वाटर बेस है ये इसमें तेल या तारपिन का तेल या थीनर वगएरा बिलकुल नहीं मिला जाता है जहां दक में होता है दोस्तों यह चार से गंटे में आसानी से स्ट हो जाती है दिवाल में सूक जाती है उसके बाद ही तो इसके रिगमार लग्र कि दस किजी 10 kg 20 kg पैक में आती है MRP अगर एक लेटर की अभी देख रहे हैं तो एक लेटर की जो पैकिंग की जो MRP है वो लगबग 120 रुपय आती है लगबग यह 90-100 रुपय में एक लेटर मिल जाता है बड़ी पैकिंग और सस्ते बढ़ती है और दूसरा इसकी सबसे बड़ी बात कि है कि इसको बाहर नहीं लगाया सकता दोस्तों यह ध्यान दीजेगा जिर्फे नहीं होती है यह सर फेस इतनी स्मूद के युल बनाती है बाट यह वाटर पूस को इसके लिए ज़ुर आप ध्यान कि इसको एक्स्टेर वाल पर नहीं लगाना, इसको हमको इंटियर वाल में लगाना है, फॉल सिलिंग में बना लगाना है, तो आप लोग ने जाना किस तरीके से यह एक्रेलिक पुट्टी क्या होती है, और किस पे लगा जाती है, हम आपको यह इसका बॉक्स दिखाते हैं, यह एशन देखने में आया है कि acrylic पुट्टे से लोगों ने design भी बना दिया वह क्रेटेक्स को create कर दिया और यह सब भी है बट यह बहुत ज़्यादा success होता नहीं है कि क्रेटेक्स जो है वह अगर आप अपने वॉल पे बहुत अच्छी एकड़ मार्वल फिनिश के साथ पेंट जाते हैं तो आपको अपने वॉल पे अक्रेलिक पुट्टी ज़रू ट्राई करना चाहिए जब आप महंगे पेंट लगा रहे हैं जब आप इंटिरियर में जब महंगे पेंट लगा रहे हैं आप फिनिश रॉयल की लगा रहे हैं एजडी का फिंट लगा रहे हैं टेफलोन कोटिट लगा रहे हैं तो जाहिर सी बात है आपको अपने वॉल पे एक बढ़ियां बेस की जरौत होनी चाहिए जिस तरीके से आपने देखा होगा कि आप कोई सूट बनवाने जाते हैं टेलर के पास में और सूट का जो कपड़ा होता है 1200-2500 मीटर का कपड़ा होता है उसके बाद अगर जो दर्जी जो उसका टेलर जो है अगर और सही तरीकहे से सहलने के कोशिश करता है जब तक उसका अस्तर सही नहीं होगा मतलब उसकी नीचे जो सारी चीजे होगे वो सही नहीं होगी तब तक उसकेuses के बहुत परफिक्ट नहीं आएगे उसी तरीक Duty व्ल फिमश्ड पूट derecho को बाप में तो उसकी फइनिश बहुत ही बोलेंगे कि इसमें पुट्टी चाहिए हमको तो वह लगाके देगा और अगर कुछ और जानकरी चाहिए पुट्टी के बारे में तो प्लीज कोई कमेंट इसमें हो करिएगा बताएगा मैं इसको जबाब देने के कोशिश करूंगा तो दोस्तों आज अपने व्लॉग में इ एक ऐसा चैनल बनाया है जो की पेंट से लिड़ेटिट पेंट कंपनियों के बारे में मैं बात करता हूं अपने चैनल में और प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्स्राइब करिए मेरे चैनल को आज अपने व्लॉग में इतना रखते है थैंक है हुआ हूआ हुआ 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 है